नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org आज हम बनाना सीखेंगे चिकन स्प्रिंग रोल चिकन स्प्रिंग रोल बनाने के लिए जो अज़सा हमें दरकार है वो ये है स्पैगेटी नूडल्स एक पैकेट बोन लेस चिकन आधा किलो शिम्ला मिर्च एक पाव बंद कोभी एक पाव हरिप्यास एक पाव गाजर एक पाव कोकिंग ओईल एक से देर किलो पिसी काली मिर्च दो टेबिल स्पोन पिसी लाल मिर्च एक टेबिल स्पोन चिली गार्लिक सॉस आधी प्याली छिला हुआ लहसन 10 से 12 जवे, बारीक चॉप हुए वे सोया सॉस 2 टेबिल स्पोन छिली सॉस 2 टेबिल स्पोन रोल की पट्टियां 1 किलो तरकीब सबसे पहले एक बड़े भगोने में तकरीबन आधा पानी भर कर उबालने रख दें जब पानी उबल जाए तो इसमें स्पैगेटी को तोड़ कर डाल दें और इसको अच्छी तरहां उबलने दें 10 मिनट में स्पैगेटी अच्छी तरहां उबल जाएगी इसको एक छन्ने में छान लें अब आप चारो सबजीयों को यानी शिमला मिर्च बंद वो भी हरी प्याज और गाजर इन्हें अच्छी तरहां धोलें और इनकी जूलियन कटिंग कर लें अब चिकन को धोलें और इसके भी बारी क्यूब्स काट लें अब आप वो पतीला ले लें जिसमें अपने स्पेगेटी उबाली थी इसमें एक से डेर कप कुकिंग ओल डालें और चॉप हुआवा लहसन इसमें शामिल कर दें जब आपको लहसन डालने के बाद इसमें से आवाज आना शुरू हो जाए तो इसमें चिकन डालके भून लें चिकन भूनने के बाद आप इसके अंदर ही काले मिर्च, लाल मिर्च, चिली गार्लिक सॉस, सोया सॉस, चिली सॉस और बागी का मसाला एड़ कर दें और इसे अच्छी तरहां भून लें अब इसमें कटी हुई सबजियां शामिल कर दें और इसे अच्छी तरहां भून लें फिर इसके अंदर उबली हुई स्पैगेटी डाल दें और अच्छी तरहां इसे मिक्स कर लें इसमें नमक हस्पे जायकर डालें अब इस तयार शुदा स्पागेटी को रोल की पट्टियों में भर लें और लई या फिटे हुए अंडे की मदद से इन्हें चिपका लें जब आपके तमाम रोल्स तयार हो जाएं तो एक कड़ाही में तेल गरम करने रग दें और जब तेल अच्छी तरहां गरम होने लगे तो इसकी आँच मीडियम कर लें और इसमें एक एक करके रोल डालते रहें आप तकरीबन 5-5 मिनिट तक रोल को पकाएंगे तकरीबन 5 मिनिट के बाद आप रोल की साइट चेंज रेंगे और उसको मजीद पकाएंगे रोल हलकी आँच पर ही तले जाते हैं इसके बाद आपने रोल्स को एक एक करके निकाल लेना है जब तक रोल्स फ्राइ हो रहे हों तो आप एक डिश तयार कर लें जिसके आप कागस या टीशू पेपर बिछा लें और फिर दस्पने या इस्पाइरल चमचे की मदद से इन्हें निकाल लें अब गर्म गर्म रोल मज़ेदार कैचुप के साथ दनावल फरमाएं आज के लिए इतना हैं मिलेंगे नई रस्पी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए